Quantum chemistry की यूनिट नंबर फोर के अंदर अभी तक आप लोग काफी कुछ ऑलरेडी कवर कर चुके हो। आप लोग पढ़ चुके हो कि आखिर स्पिन क्या होता है, स्पिन के कॉरेस्पॉन्डिंग ऑपरेटर कैसे होते हैं और इन ऑपरेटर के कम्यूटेटर भी आप लोग देख चुके हो। फिर आप लोगों ने पढ़ा postulate number six of quantum chemistry, जिसको आपने समझा with the example of hydrogen molecule। और हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के लिए आप लोगों ने total possible six wave function निकाले थे, जिसके अंदर आपके पास स्पेस वाला पार्ट भी था और स्पिन वाला पार्ट भी था, और वहां पर आप लोगों ने सिमेट्री को डिफाइन करना भी सीखा था। फिर आप लोगों ने कुछ क्वेश्चंस किए जो कि आपसे पूछे गए थे previous yearly C S I R NET के अंदर और आपके गेट एग्जाम के अंदर। फिर आपने स्टार्ट किया Atomic Term symbol को। Atomic Term symbol क्या होता है, उसकी जरूरत क्यों पड़ती है, उसके बारे में बात की। फिर आप लोगों ने देखा आर एस कपलिंग को भी और जे जे कपलिंग को भी, और साथ ही आप लोगों ने बात किया कि आखिर किस तरीके से आप लोग Atomic Term symbol की तरफ अप्रोच करते हो। आपके पास पहले क्या होता है, टर्म होता है, term symbol होता है, फिर microstates होती है, और फिर आपने कहा कि microstates को तो आप लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से भी निकाल सकते हो, टर्म से भी निकाल सकते हो, term symbol से भी निकाल सकते हो। तो उनके फॉर्मुलेज क्या होते हैं आज के लेक्चर के अंदर बात करेंगे, और साथ में बात करेंगे कि आखिर आर एस कपलिंग क्या होती है, कुछ क्वेश्चंस भी करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। Hey guys, this is R J and welcome to R J Academy. So this is lecture number thirteen of Quantum Chemistry, unit number four. I hope कि आप लोगों ने पहले के सारे के सारे लेक्चर्स देख लिए होंगे। अगर आपने पहले के लेक्चर्स देखे हैं तभी आपको समझ में आएगा कि आखिर आज की क्लास के अंदर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। आप लोग फर्स्ट टाइम आए मेरे चैनल के ऊपर तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपको नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस करना है, ताकि जब भी मैं यहाँ पर कोई वीडियो अपलोड करूँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख भी पाओ। आपको वीडियो अच्छी लगती है, वीडियो को लाइक भी करना है, कोई ना कोई कमेंट आपको जरूर छोड़ना है, और साथ साथ आपको वीडियो को शेयर भी करते रहना, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करते रहिए। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना और कोई ना कोई कमेंट आपको जरूर छोड़ना है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कि आखिर आर एस कपलिंग क्या होती है और कैसे आप लोग माइक्रोस्टेट को कैलकुलेट कर सकते हो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से, टर्म से, term symbol से। सारे के सारे फॉर्मुलेज इंपॉर्टेंट है, उनके ऊपर से क्वेश्चंस बहुत बार आए हैं C S I R NET के अंदर भी, गेट एग्जाम के अंदर भी और आई I T jam के अंदर भी माइक्रोस्टेट वाले पार्ट से क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो आपके पास जो आज का लेक्चर होने वाला है वो बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, क्योंकि आपके एग्जाम के अंदर इस लेक्चर के अंदर से क्वेश्चन तो डेफिनेटली आने ही वाला है। Quantum chemistry की यूनिट नंबर फोर बहुत ही कंसेप्चुअल है और वहां से आपके पास हर साल आठ से लेकर दस मार्क्स के क्वेश्चंस आपके एग्जाम के अंदर आ ही रहे हैं, और स्पेसिफिकली Atomic Term symbol तो वो आपको हर साल ही दे रहा है। मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चंस कराऊंगा जो प्रीवियस ईयर आपसे बहुत बार पूछे गए हैं C S I R NET के अंदर, तो आपको इस टॉपिक को बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। अगर आपने समझ लिया तो क्वेश्चंस को आप लोग बड़े इजीली अप्रोच कर पाओगे। तो पहले मैंने यहाँ पर लिखी हुई वो बातें जो हम लोग लास्ट लेक्चर में कवर कर चुके हैं। मैंने आपसे कहा था लास्ट लेक्चर के अंदर भी कि आप लोग पहले चीजों को समझ लेना, उस सभी चीजों को मैं बाद में आपको यहाँ पर एक साथ लिखवा दूंगा। तो मैंने आपको कहा था कि आखिर किस तरीके से आप लोग अप्रोच करते हो term symbol की तरफ। आपके पास पहले क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है, फिर क्या होगा यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होगा, जिसकी वजह से आप कैलकुलेट करते हो कैपिटल एल को और कैपिटल एस को। उसके बाद आपके इस कैपिटल एल के अंदर और कैपिटल एस में क्या होती है, कपलिंग होती है, जिसको आप लोग बोलते हो एल एस कपलिंग। आपके पास यहाँ पर क्या आता है, term symbol आ जाता है। पहले क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होगा, जहां पर वो कैलकुलेट करते हो कैपिटल एल को और कैपिटल एस को। यहां से आपको क्या मिलने वाला है, यहां से आपको मिलने वाला है टर्म। फिर क्या होने वाला है, फिर होने वाला है इन दोनों के बीच में कपलिंग, आपको मिल जाएगी यहां पर term symbol. और फिर क्या होता है, जी मैन इफेक्ट होता है, इससे क्या मिलने वाली है यहां पर microstates मिलने वाली है। तो बेसिकली ऐसा नहीं है कि अगर आपको माइक्रोस्टेट कैलकुलेट करनी है तो आपको इस पूरे प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। आप लोग इन माइक्रोस्टेट को कैलकुलेट कर सकते हो with the help of electronic configuration भी, with the help of term भी और with the help of term symbol भी। तो आज लेक्चर के अंदर बात करने वाले हैं कि आखिर किस तरीके से आप लोग यहां पर इन माइक्रोस्टेट को कैलकुलेट कर सकते हो with the help of electronic configuration, term और term symbol. जितने फॉर्मुलेज आएंगे उन फॉर्मुले को आपको एज सच याद करना है। फॉर्मुलेज ज्यादा मुश्किल नहीं है, उनके ऊपर से क्वेश्चंस बहुत बार आते हैं, तो I hope कि आपको याद भी हो जाएंगे। लेकिन पहले मैंने यहां पर लिखा हुआ है, in Aufbau principle we get the information about N L L by using electronic configuration. We do not get any information about M L and M S, because of which we can not determine total orbital and total spin angular momentum, and this generally affect spectral and magnetic properties. मैं आपको बता चुका हूं कि आखिर आपको Atomic Term symbol की जरूरत क्यों पड़ रही थी। आपके पास जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन था जिसको आप लोग क्लास इलेवन से क्लास ट्वेल्व से पढ़ते हुए आ रहे थे, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ दो ही क्वांटम नंबर थे। वहां पर ना तो कोई भी बात हो रही थी एम एल की, ना ही कोई बात हो रही थी एम एस की। और अगर आपके पास इन दोनों की बात नहीं होगी तो आपके पास ना ही कोई बात हो रही है ऑर्बिटल ऑर्बिटल मोमेंटम की, ना ही कोई बात हो रही है स्पिन एंगुलर मोमेंटम की। और अगर आपके पास यहाँ पर ऑर्बिटल मोमेंटम की बात नहीं होगी और स्पिन एंगुलर मोमेंटम की बात नहीं होगी तो आप लोग यहाँ पर magnetic and spectral property of atom को एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे, जिसकी हेल्प आपको पड़ती है बाकी सभी चैप्टर के अंदर, क्योंकि आपको एटॉमिक स्पेक्ट्रा को तो एक्सप्लेन करना ही होता है, उसके बेसिस के ऊपर ही आप लोग केमिस्ट्री के अंदर बहुत सारे टॉपिक्स को पढ़ते हो। That means अगर आपको एटम की सारी की सारी प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करना है तो आपके पास जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उससे काम नहीं चलेगा, आपको यहाँ पर Atomic Term symbol की भी जरूरत पड़ेगी। ये सारी की सारी बातें हम लोग पहले के लेक्चर्स के अंदर कर चुके हैं। When we consider M L and M S in electronic configuration we get a number of possible states called microstates. ये क्या होती है माइक्रोस्टेट आपको बताने वाला हूं, तो इसी लेक्चर के अंदर आप लोग देखते हैं लेक्चर को। लेकिन इनको कैसे कैलकुलेट करते हैं, माइक्रोस्टेट को निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, पहले हम लोग यहां पर देख लेते हैं उसको। मैंने यहां पर लिखा हुआ है determination of microstate. तो अगर आपको माइक्रोस्टेट निकालनी है और आपको डायरेक्टली यहां पर गिवन है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो आप लोग किस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से डायरेक्ट निकाल सकते हो कि इस कॉन्फ़िगरेशन में कितनी माइक्रोस्टेट होने वाली है, उसका फॉर्मूला आपके पास होता है एन सी आर। लेकिन आपके पास यहां पर जो माइक्रोस्टेट होती है, यहां पर आपको जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होने वाली है, ये इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं, आपके पास क्या होता है नॉन इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं। इसका मतलब क्या होता है, पहले बात करते हैं। अगर आपके पास कॉन्फ़िगरेशन होती है पी टू, आपके पास यहां पर क्या है, आपके पास यहां पर पी ऑर्बिटल है, आपके पास यहां पर क्या होने वाले हैं, दो इलेक्ट्रॉन होंगे। अब इन दोनों इलेक्ट्रॉन के लिए आपके पास एन की वैल्यू क्या रहने वाली है, सेम ही रहने वाली है। आपके पास एल की वैल्यू यहां पर क्या होने वाली है, वो भी सेम ही होने वाली है, क्योंकि आपके दोनों इलेक्ट्रॉन कहां पर है, इस पी वाले ऑर्बिटल के अंदर है। और हो सकता है कि आपका जो पी ऑर्बिटल है ये टू पी का हो या फिर थ्री पी का हो या फिर आपके पास फोर पी का हो, लेकिन आपके पास यहां पर दो इलेक्ट्रॉन है वो क्या है, सेम ही पी ऑर्बिटल के अंदर है। That means आपके पास यहां पर एन की वैल्यू भी क्या रहेगी, सेम ही रहेगी, और एल की वैल्यू भी क्या रहेगी, सेम ही रहेगी। तो अगर आपको कोई इस टाइप की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन गिवन है जिसके अंदर आपके पास जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसे होते हैं, इक्विवेलेंट होते हैं। उसका मतलब क्या होता है कि उनकी एन की वैल्यू और एल की वैल्यू क्या है, सेम ही है। जैसे कि मैंने यहाँ पर एग्जांपल लिखा हुआ है पी टू, तो आपको यहाँ पर फॉर्मूला यूज करना पड़ता है एन सी आर यानी कि n factorial divide by r factorial into में एन माइनस का are factorial. I hope कि आपको फैक्टोरियल को यहाँ पर खोलना आता होगा। यहाँ पर एन क्या है, total number of possible electron in that orbital. मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर पी ऑर्बिटल की, तो आपके पास पी ऑर्बिटल के अंदर मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, आपके पास यहाँ पर क्या हो जाएगा, वो एन हो जाएगा। आर क्या होता है, number of electron present in that orbital, कितने इलेक्ट्रॉन उसके अंदर प्रेजेंट है। तो अगर आपको यहां पर निकालना है पी टू कॉन्फ़िगरेशन से कि इसकी माइक्रोस्टेट कितनी बनने वाली है, तो आपके पास फॉर्मूला हो जाएगा six factorial divide by two factorial into में सिक्स माइनस टू फैक्टोरियल। आपके पास यहां पर सिक्स क्या हो जाएगा कि आपका जो पी ऑर्बिटल है उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। तो आपको पता है कि आपके पास यहां पर क्या होते हैं, तीन ऑर्बिटल होने वाले हैं। आपके पास यहां पर दो आ जाएंगे, यहां पर दो आ जाएंगे, यहां पर दो आ जाएंगे। इसका मतलब आपके पास पी ऑर्बिटल के अंदर मैक्सिमम क्या आ सकते हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। तो मैं फॉर्मूला क्या बन जाएगा, सिक्स फैक्टोरियल डिवाइड बाय यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन है, टू है, क्या हो जाएगा टू फैक्टोरियल इंटू में सिक्स माइनस का टू फैक्टोरियल। तो आपके पास यहां पर आने वाला है फिफ्टीन microstates. अब पहले समझिए कि आखिर आपके पास जो माइक्रोस्टेट निकल कर आई है इसका बेसिकली मतलब क्या होता है। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपके पास कॉन्फ़िगरेशन होती है पी टू, तो आप लोग फिफ्टीन तरीकों से, आप लोग फिफ्टीन डिफरेंट वेज से इन दो इलेक्ट्रॉन को पी ऑर्बिटल के अंदर भर सकते हो। आप भर सकते हो यहाँ पर ये स्पिन अप के अंदर रहेगा, स्पिन अप के अंदर रहेगा, इलेक्ट्रॉन यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर रहेगा, यहाँ पर रहेगा, एक स्पिन डाउन में रहेगा, स्पिन डाउन के अंदर रहेगा। यानी कि आप लोगों ने यहाँ पर सारे के सारे पॉसिबल वेज ले लिए हैं किस तरीके से आप लोग दो इलेक्ट्रॉन को पी टू के अंदर भर सकते हो, यानी कि पी ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन को भर सकते हो। आपके पास यहाँ पर क्या निकल जाएंगे, टोटल फिफ्टीन वेज निकल जाएंगे। इसको मैंने यहाँ पर आपके सामने दिखाया भी हुआ है। तो I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा कि आखिर microstates क्या होते हैं। मैंने यहाँ पर आपको पिक्चर दिखाई है कि आखिर किस तरीके से आप लोग टू इलेक्ट्रॉन्स को टू इलेक्ट्रॉन्स को थ्री पी ऑर्बिटल के अंदर भर सकते हैं, भर सकते हो आप लोग यहाँ पर इन पी ऑर्बिटल के अंदर। तो जितने भी ज्यादा पास तरीके होते हैं उनको आप लोग क्या बोलते हो, माइक्रोस्टेट बोलते हो। आपके पास यहाँ पर ये क्या है, आपके पास यहाँ पर जो मैंने लिखा हुआ है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक एक माइक्रोस्टेट हो जाएगा। आपके पास ये क्या है, एक माइक्रोस्टेट हो जाएगी। अब इन बहुत सारी माइक्रोस्टेट के अंदर से आपके पास क्या होती है, एक ग्राउंड स्टेट वाली माइक्रोस्टेट होती है, जिसके ऊपर से डायरेक्टली आपके पास बहुत बार क्वेश्चंस आते हैं आपके एग्जाम के अंदर। तो ग्राउंड स्टेट को कैसे पहचानना है उसके बारे में बात करने वाले, लेकिन पहले हम लोग देख लेते हैं कि आखिर किस तरीके से आप लोग अपनी microstates को कैलकुलेट कर सकते हो, फिर from configurations, from term, from term symbol. तो आप लोगों ने देखा है कि अगर आपके पास कॉन्फ़िगरेशन होगी और कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आपके पास यहां पर क्या होते हैं, इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन होंगे, फॉर्मूला आपस क्या बन जाएगा, n factorial divide by r factorial into में एन माइनस का आर फैक्टोरियल. एन क्या है यहां पर, आर क्या है आपके यहां पर मैंने यहां पर लिखा हुआ है n is equal to total number of possible electron in that orbital. उस ऑर्बिटल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, number of electron present in that orbital. आपके पास कॉन्फ़िगरेशन होती है डी टू, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, ten factorial divided by two factorial into में टेन माइनस का एट फैक्टोरियल। अगर आपके पास यहां पर कॉन्फ़िगरेशन होने वाली है डी फोर, आपके पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, Ten factorial divided by four factorial into में टेन माइनस का फोर फैक्टोरियल। तो I hope कि आपको फॉर्मूला यहां पर समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं आगे और बात करते हैं कि अगर आपके पास कॉन्फ़िगरेशन कुछ ऐसी गिवन होगी जिसके अंदर क्या है, नॉन इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन है, यानी कि आपके पास यहां पर जो दो इलेक्ट्रॉन होने वाले हैं उनकी एन की वैल्यू अलग होगी या फिर एल की वैल्यू अलग होगी या फिर दोनों ही वहां पर अलग हो सकती है। जैसा कि मैंने यहां पर एग्जांपल लिखा हुआ है डी वन पी वन, तो आपके पास यहां पर क्या है, एक इलेक्ट्रॉन आपके पास यहां पर होने वाला है डी के अंदर, दूसरा कहां पर होगा, पी के अंदर होगा। आपको पता है कि पी के एल की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, इसके पास एल की वैल्यू क्या होती है, टू होती है। That means यहां पर क्या हो गया, इनका एल डिफरेंट हो गया है। अगर मैंने यहां पर लिखा हुआ है D one P one, that means मैं यहां पर बात कर रहा हूं एन इंटू में डी वन पी वन के पास सबसे यहां पर कौन सा होने वाला है, आपके पास यहां पर आपके पास शेल कौन सी होने वाली है, यहां पर आपसे होने वाली है एन, यानी कि मैं लिखा हुआ है आपके पास यहां पर D one P one, that means मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, सेम शेल की बात कर रहा हूं। यहां पर एन की वैल्यू क्या रहेगी, सेम रहेगी, लेकिन आपके पास यहां पर जो दो इलेक्ट्रॉन है इनके कोरस्पॉन्डिंग आपके पास एल की वैल्यू क्या है, अलग अलग है। और अगर आपके पास होते हैं नॉन इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन तो मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे दोनों इलेक्ट्रॉन के लिए अलग अलग फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। यहां पर अपने एन सी आर को मेरे फॉर्मूला यहां पर सेम ही रहेगा, लेकिन मुझे वो अलग अलग तरीके से अप्लाई करना पड़ेगा। इस इलेक्ट्रॉन के लिए अलग से करना पड़ेगा, इसके लिए अलग से करना पड़ेगा, फिर मैं क्या कर दूंगा, उनको मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो आपके पास यहां पर पहले क्या लिखा हुआ है, यहां पर पहले लिखा हुआ है डी वन, तो मैं अप्लाई करूंगा इससे क्या बन जाएगा, बनने वाला है ten factorial divide by one factorial into में टेन माइनस वन फैक्टोरियल। यहां पर क्या बन जाएगा, six factorial divide by one factorial into में सिक्स माइनस का फाइव फैक्टोरियल, सिक्स माइनस का वन फैक्टोरियल आपके यहाँ पर आने वाला है। That means आपके पास क्या हो जाएगा टोटल यहाँ पर टेन इंटू में सिक्स इंटू में सिक्सटी microstates हो जाएगी। यानी कि अगर आपको दो इलेक्ट्रॉन को फिल करना है डी और पी के अंदर तो आप लोग उनको सिक्सटी तरीकों से कर सकते हो। I hope कि आपको यहां पर ये वाली बात समझ में आ गई होगी एंड I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर मैंने यहां पर इस फॉर्मूले को और इसको मैंने कैसे अप्लाई किया हुआ है। यहाँ पर क्या आने वाला है, सिक्स माइनस का वन आएगा। आपके पास यहां पर डी वन है, डी के आपके पास आ सकते हैं टोटल टेन इलेक्ट्रॉन, आपके पास भरे कितने हुए हैं, वन भरा हुआ है, तो क्या बन जाएगा ten factorial divide by one factorial into में टेन माइनस का वन फैक्टोरियल। यहां पर क्या है, पी वन है, पी में कितने आ सकते हैं, सिक्स आ सकते हैं, क्या बन जाएगा सिक्स फैक्टोरियल डिवाइड बाय कितने हैं, वन है, तो क्या बन जाएगा वन फैक्टोरियल इंटू में सिक्स माइनस का वन फैक्टोरियल। आपके पास यहां पर क्या निकल जाएगा, टेन इंटू में सिक्स यानी कि सिक्सटी माइक्रोस्टेट निकल जाएगी। That means अब आप लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से डायरेक्टली माइक्रोस्टेट को निकाल सकते हो। अगर आपके पास इलेक्ट्रॉन कैसे होते हैं, इक्विवेलेंट होंगे तब भी निकाल लोगे, नॉन इक्विवेलेंट होंगे तब भी निकाल लोगे। आपके पास फॉर्मूला क्या है, सेम है, लेकिन अगर नॉन इक्विवेलेंट है तो आपको दोनों के अलग से निकालना है, फिर आपको क्या कर देना है, उसको मल्टीप्लाई कर देना है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं कि आखिर किस तरीके से आप लोग टर्म की हेल्प से माइक्रोस्टेट को कैलकुलेट कर सकते हो। तो आपके पास टर्म कैसी होती है, टर्म आपके पास होने वाली है कुछ इस टाइप की, टू एस प्लस का वन आपके पास यहाँ पर होता है, आपके पास यहाँ पर क्या होती है, एल होता है। तो आपके पास यहाँ पर डायरेक्ट फॉर्मूला होता है माइक्रोस्टेट, क्या बन जाएगा वो टू एस प्लस का वन इंटू में टू एल प्लस का वन। आपको यहाँ पर याद रखना है कि आखिर एल की वैल्यू क्या है। अगर आपके पास यहाँ पर लिखा हुआ है एस तो एल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। लिखा हुआ है पी तो आपके पास ये क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा वन हो जाएगा। डी के लिए एल होता है पास टू, एफ के लिए होता है थ्री, जी के लिए पास क्या होता है फोर होता है। यानी कि अगर आपको यहाँ पर कोई भी टर्म गिवन होने वाली है थ्री एफ, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब आपको इसको कंपेयर करना है पहले इसके साथ।
पहले आपको क्या करना है, पहले आपको इसको कंपेयर करना है, सब क्या निकल जाएगा, निकलने वाला है टू एस प्लस का one is equal to three. अगर मैं इस थ्री एफ को इससे कंपेयर करूंगा, अगर मैं इस थ्री एफ को इससे कंपेयर करूंगा तो आपके पास यहाँ पर मल्टीप्लिसिटी क्या है, थ्री है। यहाँ पर क्या होता है, टू एस प्लस का वन होता है। तो मैं क्या बोलने वाला हूँ, टू एस प्लस का वन is equal to three. आपके पास यहाँ पर एस क्या निकल जाएगा, निकलने वाला है वन के बराबर। या फिर आप लोग यहाँ पर डायरेक्टली मल्टीप्लिसिटी को ही मल्टीप्लिसिटी को ही क्या कर सकते हो, टू एल प्लस वन के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हो। मल्टीप्लिसिटी को क्या कर सकते हो, two S two L plus one के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हो। आपके पास यहाँ पर क्या है, आपके पास यहाँ पर फॉर्मूला होता है माइक्रोस्टेट का टू एस प्लस का वन इंटू में टू एल प्लस का वन। आपके पास यहाँ पर क्या लिखा होता है, टू एस प्लस का वन ही लिखा होता है। तो आपके पास यहाँ पर जितनी भी मल्टीप्लिसिटी होती है आपको उसको मल्टीप्लाई करना होने वाला है टू एल प्लस वन के साथ। आपके पास यहाँ पर एफ के लिए एल की वैल्यू क्या होती है, आपको यहाँ पर गिवन है, आपके पास क्या होती है, थ्री होती है। बस पूरा क्या बन जाएगा, थ्री इंटू में टू इंटू में थ्री प्लस का वन, यानी कि आपके क्या बन जाएगा थ्री इंटू में seven is equal to twenty one निकल जाएगा। That means आपके पास यहाँ पर क्या है, ट्वेंटी वन microstates हैं। I hope कि आपको यहाँ पर ये वाली बात भी समझ में आ गई होगी। अगर लिखा होगा वन जी एस, इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाने वाला है वन इंटू में टू इंटू में एल। आपके पास यहाँ पर जी के एल क्या होता है, आपके पास होता है फोर, टू इंटू में फोर प्लस का वन क्या बन जाएगा, वो वन इंटू में नाइन बन जाएगा, बनने वाला है वो नाइन बनने वाला है। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा हुआ है, उसको नाइन लिखा हुआ है। वन एस के लिए क्या हो जाएगा, वन ही हो जाएगा। थ्री डी के लिए क्या हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। I hope कि आपको यहाँ पर ये वाली चीज भी समझ में आ गई होगी। बहुत ही ईजी है, सिर्फ आपको यहाँ पर फॉर्मूले को ही अप्लाई करना है। अगर आपको यहाँ पर गिवन होता है term symbol, तो term symbol से आप लोग किस तरीके से निकालने वाले हो माइक्रोस्टेट को, तो वो तो बहुत ही ईजी होता है। आपके पास यहाँ पर क्या होने वाला है, टू एस प्लस का वन होता है, एल होता है, जे होता है। तो यहाँ पर आपको जो भी नंबर गिवन होगा, यहाँ पर जो भी नंबर गिवन होगा आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर टू जे प्लस का वन करना पड़ेगा। अगर आपको यहाँ पर term symbol गिवन है थ्री एफ टू, आपके पास यहाँ पर क्या है, टू है, और मुझे निकालना है कि इस term symbol से मैं कितनी माइक्रोस्टेट ड्रॉ कर सकता हूँ। फॉर्मूला क्या बन जाएगा, टू इंटू में टू प्लस का वन, आपके पास यहाँ पर जो भी होता है उसको मुझे क्या करना है, टू से मल्टीप्लाई करना है, मुझे क्या करना है, उसके अंदर वन ऐड कर देना, क्या निकल जाएगा टोटल microstates निकल जाएंगी। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि term symbol से कैसे आप लोग माइक्रोस्टेट को कैलकुलेट कर सकते हो। आपको यहाँ पर गिवन होगा थ्री डी थ्री, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इस थ्री को आपको मल्टीप्लाई करना है टू से, फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर वन को ऐड करने का बन जाएगा सेवन बन जाएगा। तो बहुत ईजी ईजी फॉर्मुलेज हैं, लेकिन आपको इनको याद रखना है। अगर फॉर्मुले भूल जाओगे तो आप लोग इनको डायरेक्टली कैलकुलेट ही नहीं कर पाओगे। आपके एग्जाम के अंदर वो आपको ये भी दे सकता है, आपके एग्जाम के अंदर आपके एग्जाम के अंदर वो आपको ये भी दे सकता है, आपके एग्जाम के अंदर वो ये भी दे सकता है। तो I hope कि आपको यहाँ पर हर तरीके से माइक्रोस्टेट को कैलकुलेट करना आ गया होगा, क्योंकि आपके एग्जाम के अंदर वो कुछ भी दे सकता है। तो आपको यहाँ पर सारी की सारी चीजें समझनी होती हैं। फिर आपके पास यहाँ पर होता है एक मूलिकन सिंबल, तो पढ़ने वाले आगे जाकर आपके पास यहाँ पर क्या होता है, ए होता है, ई होता है, टी होता है। का मतलब क्या होता है, सिंगलेट होता है, ए का मतलब क्या होता है, डबलेट होता है, टी का मतलब क्या होता है, ट्रिपलेट होता है। इसको पढ़ने वाले आगे जाकर, तो कंफ्यूज मत हो, लेकिन आप लोग यहाँ पर मूलिकन सिंबल से भी डायरेक्टली निकाल सकते हो अपनी माइक्रोस्टेट को। फॉर्मूला क्या होता है, बहुत ही सिंपल होता है। बस यहाँ पर ए क्या होने वाला है, सिंगलेट होता है यानी कि वन होने वाला है, ई क्या होता है, डबलेट यानी कि टू होने वाला है, टी क्या होता है, ट्रिपलेट यानी कि थ्री होने वाला है। तो अगर आपको यहाँ पर गिवन होगा थ्री टी वन जी, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपके पास यहाँ पर जो भी नंबर लिखा होता है, बस यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, थ्री लिखा हुआ है, तो मैंने क्या कर दिया, थ्री कर दिया।
आपके पास आपके पास यहाँ पर टी के लिए क्या है, ट्रिपलेट, यानी कि क्या होने वाला है, थ्री होने वाला है, तो मुझे कुछ नहीं करना, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करना, क्या बन जाएगा, नाइन बन जाएगा। अगर आपको यहाँ पर गिवन होता है थ्री ए टू जी, ये कैसे आया हुआ है उसके बारे में बात करेंगे आगे जाकर, लेकिन अगर आपको यहाँ पर एक गिवन होगा क्या बन जाएगा, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, थ्री लिखा हुआ है, मैं क्या कर दूंगा, थ्री कर दूंगा, इंटू में ए के लिए क्या होता है, आपस होता है सिंगलेट यानी कि वन होता है, तो क्या वन कर दूंगा, क्या बन जाएगा, थ्री इंटू में वन इंटू में थ्री ही बन जाएगा। तो कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ इस ऊपर वाले नंबर को मल्टीप्लाई करना है कि आपके पास यहाँ पर जो लिखा हुआ है ए ई या फिर टी, उसके आपको यहाँ पर यूज करते हो वन टू और थ्री, तो आपको बस इनको याद करना है, फॉर्मूले को याद करना है। आपको एग्जाम के अंदर वो डायरेक्टली ये सिंबल देगा और आपसे पूछ लेगा कि आखिर इसके कोरस्पॉन्डिंग आपके पास कितनी microstates हैं। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आने वाले हैं, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे, तो आपको यहाँ पर फॉर्मूले को बिल्कुल भी नहीं भूलना है। आपके पास यहाँ पर गिवन होगा टू ई इंटू में टू जी, आपके पास यहाँ पर क्या है, ई है, इसका मतलब क्या होने वाला है, यहाँ पर टू होने वाला है, यहाँ पर क्या है, टू है, तो क्या बन जाएगा, टू इंटू में two is equal to four बन जाएगा। तो I hope कि आपको ये चीजें समझ में आ रही है। बाकी कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, ताकि मैं इन टॉपिक को आपको और भी ज्यादा डिटेल के अंदर आपको समझा सकूं। बाकी I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं वापस कि आखिर term symbol क्या होता है। तो मैंने आपको पहले समझा रखा है सब कुछ, बस मैंने यहाँ पर नोट्स के अंदर लिखा हुआ है that term symbol is a shorthand device for indicating the value of orbital spin and total angular momentum in an atom. For a multi electron atom we understand the possible way that how orbital and spin angular momentum interact and generally we use two common scheme for this purpose. आपस यहाँ पर दो स्कीम होने वाली है, आर एस कपलिंग वाली और जे जे कपलिंग वाली। वो क्या होती है उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है, बाकी मैंने यहाँ पर नोट्स बनाए हुए हैं। पहले मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है आर एस कपलिंग और एल एस कपलिंग। इसको क्या बोलते हो, इसको आप लोग रसल सोंडर्स कपलिंग भी बोलते हो, उसको मैं क्या बोलने वाला हूं, आर एस कपलिंग भी बोल सकता हूं और इसको मैं बोल सकता हूं एल एस कपलिंग भी। लेकिन ध्यान रखना कि आपके पास यहां पर क्या है, कैपिटल एल है और कैपिटल एस है, यानी कि कैपिटल एल और कैपिटल एस के बीच में क्या होने वाली, कपलिंग होने वाली है। स्मॉल एल और स्मॉल एस के बीच में कपलिंग यहां पर नहीं होती है in case of R S coupling. First point मैंने यहां पर लिखा हुआ है this scheme is valid for lighter elements, यानी कि Z is less than thirty when spin orbit coupling is weak, यानी कि स्मॉल एस की और स्मॉल एल की कपलिंग आपके पास क्या होने वाली है, वीक होने वाली है। आपके पास यहां पर क्या होता है, कैपिटल एल और कैपिटल एस के बीच में कपलिंग होती है। ये चीजें आपको पता है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। नेक्स्ट मैंने यहां पर लिखा हुआ है this scheme treat total orbital angular momentum and total spin angular momentum separately for multi electron system. अगर आपके पास मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम होता है तो उसके कोरस्पॉन्डिंग आप लोग पहले क्या निकालते हो, कैपिटल एल को निकालते हो, कैपिटल एस को निकालते हो, यानी कि आप लोग यहां पर टोटल ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम को और टोटल स्पिन एंगुलर मोमेंटम क्या करते हो, पहले इसको अलग से निकालते हो फॉर मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम। ये बात मैंने यहां पर क्या लिखी हुई है, पॉइंट नंबर टू के अंदर लिखी हुई है। नेक्स्ट मैंने यहां पर लिखा हुआ है first we take linear combination of orbital angular momentum corresponding to individual electron. अगर आपके पास यहां पर होने वाले हैं दो इलेक्ट्रॉन, आपके पास यहां पर क्या हो जाएंगे, एक इलेक्ट्रॉन यहां पर आएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहां पर आएगा, इसके पास क्या होती है एल वन की वैल्यू, इसके पास क्या होती है एल टू की वैल्यू होती है। तो पहले मैं यहाँ पर क्या करता हूं, लीनियर कॉम्बिनेशन क्या निकालने वाला हूं, कैपिटल एल को निकाल दूं। कैपिटल एल क्या होता है, L one plus L two के मोड से कहां पर चला जाएगा, वो एल वन माइनस के एल टू के मोड पर चला जाएगा। अगर आपके पास यहाँ पर क्या होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन ही होते हैं और आपके एग्जाम के अंदर क्या आने वाला है, सिर्फ और सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन का ही केस आएगा, क्योंकि आपके आगे क्या हो जाएगा वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो आपके एग्जाम के अंदर क्या आता है, सिर्फ और सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन का ही केस आता है। वहां पर एल की वैल्यू कैसे निकालते हो, L one plus L two का mode to L one minus का एल टू का मोड।
फिर मैं क्या करने वाला हूं, फिर मैं करने वाला हूं secondly we take the total spin angular momentum into consideration. मैं क्या निकालने निकालने वाला हूं कैपिटल एस। उसको कैसे निकालते हो आप लोग, S one plus S two, यानी कि स्मॉल एस वन प्लस का स्मॉल एस टू, टू क्या बन जाएगा पास बनने वाला है स्मॉल एस वन माइनस का स्मॉल एस टू। इससे आप लोग क्या निकालने वाले हो, कैपिटल एस को निकालते हो। उसको आप लोग क्या बोलते हो, इनको आप लोग बोलते हो गॉर्डन सीरीज। I hope कि आपने कभी नाम सुना होगा। इसको आप लोग क्या बोलने वाले हो, गॉर्डन सीरीज बोलने वाले हो। नाम आपको याद नहीं करना, सुबह से क्वेश्चन नहीं आया हुआ है, लेकिन मैं इसको क्या बोलता हूँ, गॉर्डन सीरीज बोलता हूँ। अब क्वांटम मैकेनिकल वर्ल्ड में हम उसको कैसे एक्सप्लेन करते हैं, हम उसको एक्सप्लेन करते हैं कि आप लोग यहां पर कैपिटल एल क्यों निकाल रहे हो, क्योंकि आपके पास यहां पर क्या स्मॉल एल वन भी है, आपके पास यहां पर स्मॉल एल टू भी है। तो मैं यहां पर इसका ज्यादा यूज क्यों नहीं कर रहा हूं, क्योंकि इसके कॉरस्पॉन्डिंग आपके पास जो ऑपरेटर होते हैं, इसके जो ऑपरेटर होते हैं ये हैमिल्टोनियन का क्या करते हैं, कम्यूट नहीं करते। और अगर ये कम्यूट नहीं कर रहे होंगे तो मैं एनर्जी के साथ इनको कैलकुलेट नहीं कर पाऊंगा। That means आपके पास यहां पर क्या होता है, एल वन एल टू क्या होता है, बैड क्वांटम नंबर होता है। लेकिन अगर मैं यहां पर लेने वाला हूं ऑपरेटर कॉरस्पॉन्डिंग टू इस कैपिटल एल, तो वो क्या करने वाला है, वो करता है कम्यूट आपके हैमिल्टोनियन के साथ। तो मैं क्या बोलने वाला हूं, गुड क्वांटम नंबर बोलने वाला हूं। इन सभी चीजों के ऊपर से क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम के अंदर, तो आपको किसी भी पॉइंट को मिस नहीं करना है। हर एक पॉइंट के ऊपर से क्वेश्चन आया हुआ है। मैंने यहां पर एक क्वेश्चन भी लिखा हुआ है, आगे जाकर आपको कराने वाला हूं। लेकिन पहले बात करते हैं कि आपने कैपिटल एल निकाल लिया, कैपिटल एस निकाल लिया, तो अब क्या होने वाला है, एल के बीच में और एस के बीच में क्या होने वाली, कपलिंग होने वाली, क्या बन बनने वाला है, जे। वो पॉइंट मैंने यहां पर लिखा हुआ है। Then we determine total spin orbit angular momentum, क्या निकलने वाला है, कैपिटल एस, और यहां पर क्या हो जाएगा, कैपिटल एल हो जाएगा। यानी पास यहां पर क्या होने वाली है, कैपिटल एल के बीच में एस में क्या होने वाली, कपलिंग होने वाली है। Then we determine total spin orbit angular momentum that is J. J की वैल्यू क्या होती है, एल प्लस एस के मोड से कहां पर जाती है, वो एल माइनस के एस के मोड पर जाती है। ये चीजें तो आपको पहले ही पता होंगी, आप लोग एटॉमिक term symbol को पहले भी पढ़ चुके हो बी एस सी के अंदर और एम एस सी के अंदर। In this scheme electronic repulsion is stronger than spin orbit coupling. अगर आपके पास स्पिन ऑर्बिट कपलिंग कम है तभी आपके पास क्या हो रहा है, कैपिटल एल बन रहा है और कैपिटल एस बन रहा है, वरना आपके पास क्या हो जाएगा, यहाँ पर स्मॉल एस के बीच में स्मॉल एस के बीच में क्या हो जाएगी, कपलिंग हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं होता यहाँ पर। क्यों नहीं होता है, क्योंकि आपकी स्पिन ऑर्बिट कपलिंग क्या होती है, वीक होती है, और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन आपके पास क्या होता है यहाँ पर ज्यादा होता है, जिसकी वजह से क्या होने वाला है, आपके पास जो इंडिविजुअल इलेक्ट्रॉन है उनके पास जो एल वन की वैल्यू है, एल टू की वैल्यू है, वो क्या कर जाएंगे यहाँ पर कपल करने वाले क्या बन जाएगा, यहाँ पर कैपिटल एल बन जाएगा। तो I hope कि आपके वाला पॉइंट भी यहाँ पर समझ में आ गया होगा। अब आपको पता है पहले से आपके पास यहाँ पर क्या होता है, स्टार्टिंग के अंदर होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मतलब आप क्या निकालते हो, निकालते हो यहाँ पर टर्म। टर्म तक कैसे पहुंचते हो आप लोग, पहुंचते हो with the help of electronic electronic repulsion. अब इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि आपके पास यहाँ पर क्या है, एस एस के बीच जो रिपल्शन है वो क्या है, ज्यादा होता है। फिर क्या होता है, एल वन एल एल का होता है, फिर आपके पास क्या होता है यहाँ पर एल एस का होता है। इसको मैं क्या बोलता हूँ, इसको मैं बोलने वाला हूँ स्पिन ऑर्बिट कपलिंग। इसको मैं क्या बोलता हूँ, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन बोलता हूँ। आपके पास यहाँ पर एक ऑर्डर होता है S S greater than L L greater than L S. आपके पास ये क्या होता है, स्पिन ऑर्बिट कपलिंग होता है। आपके पास ये क्या होने वाला है, इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होने वाला है। इसमें आपके पास ज्यादा क्या होता है, एस एस के आपके पास क्या होता है, ज्यादा होता है। फिर आपके पास क्या आने वाला है, एल एल आने वाला है। इसको आप लोग प्लीज याद रखना, ये किसके लिए है, ये आपके पास होने वाला है for Z less than thirty. इसको ऑर्डर को आप लोग याद रखना, इसके ऊपर से वापस क्वेश्चन आ सकता है। पहले आपस क्या होता है, पहले आपस होने वाला है यहाँ पर एस एस, फिर क्या होता है एल एल, फिर आपस क्या होता है एल एस होता है। अब इस केस के अंदर आपस क्या होने वाला है, स्पिन ऑर्बिट कपलिंग क्या होती है, बहुत ही वीक होती है, यानी कि इस वाले एल के बीच में और इस वाले एस के बीच में, यानी कि किसी भी इंडिविजुअल इलेक्ट्रॉन के लिए स्मॉल एल और स्मॉल एस कपल नहीं करेंगे, उससे पहले क्या हो जाएगा आपके पास यहाँ पर एस एस कपल कट जाएगा, यानी कि आपके पास यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रॉन है, उसकी एक स्मॉल एस की वैल्यू है, आपके पास यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रॉन उसके अंदर स्मॉल एस की वैल्यू है, तो आपके पास क्या होने वाला है, इस स्मॉल एस के बीच में और इस स्मॉल एस के बीच में क्या हो जाएगी, कपलिंग हो जाएगी। पहले किसके बीच में होती है, पहले होती है आपके स्पिन वाले पार्ट के बीच में, फिर क्या होने वाली, वापस होने वाली यहाँ पर एल वाले पार्ट के बीच में। तो पहले आपके पास कपलिंग होती है एस वाले पार्ट के अंदर, फिर आपके पास होती है एल वाले पार्ट के अंदर। आपस क्या होता है, यहाँ पास होने वाला है S one plus S two से क्या होने वाला है, एस वन माइनस का एस टू होता है। यहाँ पर क्या होता है, होने वाला है L one plus L two से क्या हो जाएगा, वो एल वन माइनस का एल टू हो जाएगा। इसको मैं क्या बोल रहा हूं, इसको मैं बोलने वाला हूं इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन की वजह से क्या बन रहा है, कैपिटल एल बन रहा है और कैपिटल एस बन रहा है। फिर क्या होती है, फिर आपके पास यहाँ पर जो कैपिटल एल है और कैपिटल एस में जो क्या होने वाली है, एल एस कपलिंग होती है। आप लोग कहां पहुंच जाओगे, आप लोग पहुंच जाओगे टर्म से, आप लोग कहां पहुंचने वाले हो, term symbol तक आप लोग पहुंचने वाले हो। फिर आपस यहाँ पर क्या होता है, जी मैन इफेक्ट है, आपस क्या बन जाएगी, यहाँ पर सारी सारी माइक्रोस्टेट बन जाएगी। और जब आपके पास वहां पर होती है एल एस का, अपने पास क्या बनने वाला है, यहाँ पर बनने वाला है जे क्वांटम नंबर। इसके बाद आपस कहां से कहां तक होती है, L plus S two L minus के एस तक होती है। I hope कि आप लोग ये सारी की सारी बातें समझ में आ गई आ गई होगी। और इसके ऊपर से आपके पास डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम के अंदर। एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है C S I R दो हज़ार बारह का क्वेश्चन था आपके पास, ये चार मार्क्स का क्वेश्चन क्या है, In a many electron atom the total orbital angular momentum यानी कि कैपिटल एल एंड स्पिन यानी कि कैपिटल एस। अभी क्या बात कर रहा हूं, बात कर रहा हूं यहाँ पर टोटल ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम की और टोटल स्पिन एंगुलर मोमेंटम की are good quantum number instead of individual L one L two and spin S one S two angular momentum in the presence of. आपके पास यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर क्या है कि आपके पास इस सिस्टम के अंदर क्या है, मल्टी इलेक्ट्रॉन है, और मल्टी इलेक्ट्रॉन होने के बाद आपके पास यहाँ पर जो छोटा एल वन है, छोटा एल टू है, छोटा एस वन है, छोटा एस टू है, क्या है ये आपके पास गुड क्वांटम नंबर नहीं है। आपस क्या है यहाँ पर बैड क्वांटम नंबर है। आपस यहाँ पर गुड क्वांटम नंबर क्या है, कैपिटल एल और कैपिटल एस आपके पास यहाँ पर क्या होने वाला है, गुड क्वांटम नंबर होने वाला है। तो आपने अभी पढ़ा है कि आपके पास कैपिटल एल और capital S good quantum number कब होगा, आप क्या बात कर रहे हो, आप बात करने वाले हो आर एस कपलिंग की, और वो कब होती है, जब जेड क्या होता है लेस देन थर्टी होता है। उस केस में क्या होने वाला है, electronic electronic repulsion is greater than spin orbit coupling, यानी कि इस केस में क्या होता है, आपके पास यहां पर डोमिनेट करता है इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन। आपके पास यहां पर ऑप्शन है inter electronic repulsion, spin orbit interaction, hyperfine coupling और एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड। आपस में ऑप्शन क्या हो जाएगा यहां पर, option number A is the right answer. आपस यहां पर क्या होता है, in the presence of inter electronic repulsion, यानी कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन आपके पास यहां पर क्या आने वाला है, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
आपके पास यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी क्या है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपके पास यहाँ पर स्पिन ऑर्बिट इंटरेक्शन क्या करते हैं, डोमिनेट नहीं करते। डोमिनेट क्या करने वाला है, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन करने वाला है। आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन है कि आपके पास जो कैपिटल एल है और जो कैपिटल एस है आपस में क्या है, गुड क्वांटम नंबर है। आपने अभी देखा है कि कैपिटल एल और capital S good quantum number कब होते हैं, मैं बात करता हूं यहां पर आर एस कपलिंग की, वो कब होने वाले हैं, जब आप लोग फॉलो करने वाले हो इस वाली स्कीम को, जब आप फॉलो करने वाले हो आर एस कपलिंग वाली स्कीम को, यानी कि आपके पास यहां पर क्या है, यानी कि इसका मतलब है कि आपके पास जो कैपिटल एल है और जो कैपिटल एस है वो क्या है आपके पास गुड क्वांटम नंबर। आपके पास यहां पर एस भी आएगा, बस क्या हो जाएगा यहाँ पर दोनों दोनों गुड क्वांटम नंबर हो जाते हैं। आपके पास यहाँ पर क्या आएगा, S is equal to good quantum number लिख सकते हो। यहाँ पास यहाँ पर क्या होता है, गुड क्वांटम नंबर होता है। आपके पास यहाँ पर होने वाला है small S one small S two, पास क्या हो जाएंगे यहाँ पर बैड क्वांटम नंबर ही हो जाएंगे। यानी कि आपको क्वेश्चन नंबर गिवन है कि आपके पास जो बड़ा एल होता है और जो बड़ा एस होता है ये गुड क्वांटम नंबर है। तो आप लोग क्या यूज कर रहे हैं, यूज करने वाले हो एल एस कपलिंग को, और इसके यहाँ पास क्या होता है, इसके यहाँ पास होने वाला है electronic electronic repulsion is a dominant factor, that में यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। I hope कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर आया था चार मार्क्स का। अगर आपको सारे के सारे कंसेप्ट याद है तो आप लोग एक सेकंड के अंदर टिक कर सकते हो इंटर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को, आप लोग यहां पर कभी भी नहीं जाओगे। लेकिन जिन्होंने कंसेप्ट नहीं पढ़ा वो क्या करने वाले हैं, वो इसको ही टिक करने वाले हैं, उसको क्या मिलेगा यहां पर नेगेटिव मार्क्स मिलेंगे। तो आपको सारे के सारे कंसेप्ट समझने हैं, फिर आपको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। अब नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है एक एग्जाम्पल कि आपके पास यहाँ पर सिस्टम होता है पी वन डी वन, तो मैंने यहाँ पर दिखाया हुआ है कि किस तरह पास स्प्लिटिंग होती है, कैसे बंदा पास टर्म बनता है, यहाँ पर क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, कैसे आपके पास यहाँ पर स्प्लिटिंग होती रहती है। लेकिन इसको हम लोग समझने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। तो I hope कि आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना है, आपको कोई ना कोई कमेंट जरूर छोड़ना, आपको कोई भी डाउट है तो आप लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। आपको लेक्चर अच्छा लगा तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर अप्रिशिएट भी कर सकते हो। और आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो आप लोग आरजे अकेडमी की फाइनेंशियल ऐप भी कर सकते हो, आप लोग गूगल पे कर सकते हो, फोन पे कर सकते हो, पेटीएम कर सकते हो। Any support is highly appreciable guys, ताकि आपके सपोर्ट के ऐप से हम लोग आपके लिए नए नए कोर्सेज लाते रहें एकदम फ्री। आपको चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, अगर आपने इतना देख लिया तो सब्सक्राइब जरूर करना और अपने फ्रेंड्स का वीडियो को जरूर शेयर करना। आपसे मिलूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, खुश रहिए। Thank you very much.